नमस्कार मैं विजय आप देख रहे हैं लोकल नियुजाफ इंडिया गाउं की गुंच दिल्ली तक इस समय पुरा देश पुरी दुनिया पुरी काइनाद कोरोना के कहर से दर्द से रो रही है करा रही है एक हिंदुस्तान है जो मुस्कुरा रहा है वो सिर्फ इसलिए मुस्कुरा रहा है क्योंकि ये हमारी संस्कृति और संस्कारों का जज़बा है कि हम एक दूसरे का हाथ थामे आगे बढ़ते रहे हैं और बड़ी से बड़ी मुसीब्तों का हमने सामना किया है लेकिन कुछ लोग जादा होसियार बन रहे हैं या कहें ना समझ बन रहे हैं कोरोना के जो इस कहर को समझने की भूल कर रहे हैं उसको कमजोर मान रहे हैं और बाहर उचलकूत कर रहे हैं उनके उचलकूत की वज़े से भी पूरी की पूरी बिल्डिंग, सोसाइटी, गली, महला, सील हो रहा है और अगर वो पकड़े जाते हैं तो उनके उपर जो कानूनी कारवाई होती है उससे ना तो उनका कभी पासपोर्ट बनेगा ना कभी उनको सरकारी नौकरी मिलेगी इन सबसे बेखबर यह लोग पूरे देश को समाज को खत्रे में डाल रहे हैं सुनिए आयुसमान खुराना ने कितनी प्यारी सी सुन्दर सी एक अपील की है और बताया है कि इस देश को गरीब चलाते थे और गरीब ही चलाएगे गरीब का मतलब कुछ भी हो सकता है लेकिन हम तो मानते हैं आज अन्नदाता ही सब कुछ है सुनिए आयुसमान खुराना क्या कहते है वो सामने वाली बिल्डिंग कुछ दिन पहले सील हो गई और तब स्यास पड़ो उसके लोगों की जिन्दगी थोड़ी तबदील हो गई उसी बिल्डिंग के नीचे वाली दुकान से तो घर का समान आता था और वो बिमारी के बारे में कुछ दिन पहले बता देते तो क्या जाता था आज हम डरे हो हैं जीवित हैं पर मरे हो हैं आज लगता है कि काश कर दें सब कुछ ठीक इस दुनिया को करके रिवाइन but believe me this is nothing but the collective karma of human kind सलाम है उसको जो सड़के साफ करता है कचरा लेकर जाता है घर का समान लेकर आता है और फिर अपने घर जाता है पर हमने उसको वो इज़त दी ही नहीं हम पैसे वाले हमारे बाप का क्या जाता है और वो बिचारा डरता है कि कोरोना वाइरस उसके परिवार को ना हो जाए वो अपने बच्चे को छू नहीं पाता है यह अमीर गरीब का इंसानियत से परेकानाता है इस देश को गरीब ही चलाता था गरी भी चलाएगा हमें समय भी सब सुविधाएं गरी भी दिलाएगा अब जब ये सब ठीक हो जाएगा ना तो लोग को इज़त देना कोई काम छोटा नहीं होता ये बात अपने पल्ले बांध लेना आज डॉक्टर, नर्सेस, पुलीस, हमारा सक्यूरिटी गार्ड है सबसे ज़्यादा काम के और मुझ जैसे बॉली वडीरों हैं बस नाम के हम बस पैसे दे सकते हैं हथियार दे सकते हैं पर लड़ना उनको है उन्ही को सब कुछ सहना है हमको तो सिर्फ घर पे रहना है हमको तो सिर्फ घर पे रहना है